महाराष्ट्र के नवी मुंबई में गर्मी की वजह से 16 अप्रैल को 13 लोगों की मौत हो गई। ये लोग एक सरकारी कार्यक्रम में शामिल होने आए थे, जिसमें गृह मंत्री अमित शाह एक कार्यकर्ता को पुरस्कार देने पहुँचे थे। एक तरफ इन 13 लोगों की मौत है और दूसरी तरफ देश के ज़्यादातर हिस्से में बढ़ता temperature है, जिसकी वजह से देश में हीट वेव की स्थिति बनी हुई है। अब ये हीट वेव क्या है, इसकी वजह क्या है, इस पर बात करेंगे आज NC Decodes के इस वीडियो में।
ग्यारह महीने से जारी किसान आंदोलन की आखिरकार जीत हुई है।
एलपीजी सिलेंडर पचास रुपए और महँगा हो गया है।
बिहार की राजनीति में बड़ा फेरबदल देखने को मिल रहा है।
मैरिटल रेप पे कोर्ट का ये बयान।
देश के अलग-अलग हिस्सों में तापमान बढ़ रहा है। 18 अप्रैल को देश में करीब 20 शहरों में तापमान 40 डिग्री से अधिक रहा। भारत के मौसम विभाग यानी आईएमडी ने बताया कि आने वाले कुछ दिनों में लू चलने की भी संभावना है। मीडिया खबरों के अनुसार देश का 90% हिस्सा भयंकर गर्मी की वजह से डेंजर जोन में है। लेकिन इस रिपोर्ट ने यह भी बताया है कि दिल्ली सरकार या केंद्र सरकार जलवायु परिवर्तन यानी क्लाइमेट चेंज के लिए पर्याप्त उपाय नहीं कर रही। मौसम विभाग के मुताबिक इस वक्त देश में ज़्यादातर हिस्सों में temperature at an average 5 degree ज़्यादा चल रहा है। हीट वेव या कहें भीषण गर्मी की वजह से पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली एनसीआर, महाराष्ट्र के इलाके सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं। पश्चिम बंगाल और बिहार में गाइडलाइंस जारी की गई हैं और स्कूलों की या तो पूरी छुट्टी कर दी गई है या स्कूल आवर्स को सुबह साढ़े दस बजे तक सीमित कर दिया गया है। उत्तर पूर्व के राज्य तक बढ़ती गर्मी से जूझ रहे हैं। त्रिपुरा और मेघालय के कुछ हिस्सों में भी सरकार ने कुछ दिन स्कूल बंद करने के आदेश दे दिए हैं। आने वाले एक हफ्ते में इस हीट वेव से राहत मिलने की संभावना नहीं है। आपको यह मालूम होना चाहिए कि हीट वेव का सबसे बुरा असर उन लोगों पर पड़ता है जो बाहर काम कर रहे हैं, जिनका वर्क प्लेस सड़क, गली, मोहल्ले आदि जगहें हैं। इनमें दिहाड़ी मजदूर, रिक्शा चालक, ट्रैफिक पुलिस जैसे लोग आते हैं। जनवरी 2023 में मौसम विभाग ने एक रिपोर्ट जारी की थी, जिसमें बताया गया था कि 2022 में एक्सट्रीम वेदर की वजह से भारत में 2227 लोगों की जान गई थी। ये साल 1901 के बाद से पांचवां सबसे गर्म साल बताया गया था। एक्सट्रीम वेदर में ज़रूरत से ज़्यादा बारिश, गर्मी, तूफान जैसे मौसम होते हैं। वहीं अगर सिर्फ हीट वेव की बात करें तो पिछले 50 सालों में 17,000 से ज़्यादा लोग हीट वेव का शिकार होकर अपनी जान गंवा चुके हैं। अब सवाल ये उठता है कि ये हीट वेव क्या होती है, आइए समझते हैं। अगर मैदानी इलाके में अधिकतम तापमान कम से कम 40 डिग्री सेल्सियस, तटीय क्षेत्रों में कम से कम 37 डिग्री सेल्सियस और पहाड़ी क्षेत्रों में कम से कम 30 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है और सामान्य से कम से कम साढ़े चार डिग्री सेल्सियस ज़्यादा हो जाता है, तो उस स्थिति को हीट वेव कहा जाता है।
आने वाले समय में हीट वेव की वजह से क्या मुश्किलें हो सकती हैं, इसको समझने के लिए हमने वैज्ञानिक डी रघुनंदन से बात की है।
ये जो लहर चल रहा है हीट वेव का गर्माहट का लहर जो चल रहा है, ये जलवायु परिवर्तन के वजह से। और जलवायु परिवर्तन के बारे में हमने आ, मेरे ख्याल तकरीबन पंद्रह बीस साल से वैज्ञानिक इसके बारे में बता रहे हैं कि जलवायु परिवर्तन के वजह से गर्माहट की लहरें और बढ़ेंगी, वो तीव्र होंगी और वो लंबे समय तक चलेंगी। यानी कि केवल चार दिन पाँच दिन का नहीं रहेगा, चलेगा तो जैसे पिछले साल चला था तकरीबन एक महीने तक वो खींचा था और तापमान भी काफी ऊँचा था। तो उस लहर का इस साल भी कंटिन्यूएशन है। हमने ये देखा कि पिछले तीन साल से ये जो ला नीनिया का असर है वो चल रहा है। मॉनसून भी थोड़ा ढीला सा ही है, पर इस साल लगता है एक तो कि गर्माहट की लहर तो अब महाराष्ट्र से लेके बंगाल और त्रिपुरा में हो रहा है। और अगर आप मॉनसून के पैटर्न को देखेंगे, मॉनसून बढ़ता है हिंदुस्तान में। पहले जो गर्माहट की लहर भारत में चलता है उसके पीछे पीछे मॉनसून की लहर आती है। तो जब शुरू होता है मॉनसून तो वो केरल से उत्तर पूर्व की तरफ, फिर महाराष्ट्र उत्तर पूर्व की तरफ और धीरे धीरे उत्तर भारत की तरफ बढ़ता है। तो अब ये जो गर्माहट की लहर है महाराष्ट्र तक पहुँच चुका है। इसका मतलब तकरीबन दो हफ्ते ढाई हफ्ते के बाद ये मध्य प्रदेश से होते हुए उत्तर भारत में, दिल्ली में, पंजाब, हरियाणा में पहुँचने की आशंका है। ये कहना कि सीरियस नहीं है ये तो ठीक नहीं होगा। हर कोई सीरियस है, वो देख रहा है कि सीरियस ही होना पड़ेगा, क्योंकि इसके जो असर हैं वो सब जूझ रहे हैं इसके साथ। हमने देखा पिछले चार पांच साल से लगातार वहां पे भी गर्माहट की लहर हो रही है। चाहे आप अमेरिका की बात करें, यूरोप की बात करें, दक्षिण यूरोप में, अमेरिका में इस साल भी जंगल में आग लगी हुई है, वो भी तापमान के बढ़ने के वजह से हो रहा है, सूखा फैला हुआ है। तो एक तरफ उनके यहाँ भी असर जोर का पड़ रहा है। ये नहीं हो सकता कि हम थोड़ी देर के लिए बढ़ जाएँ और फिर वापस लाया जाए। और मेरे ख्याल से जो विकसित देश हैं उनको बहुत तेजी से काम करना पड़ेगा और उसके साथ साथ चीन को और भारत को भी और बढ़ना पड़ेगा। हालाँकि भारत को अभी बढ़ने की गुंजाइश है अपने उत्सर्जन को, बशर्ते हम उसको जितनी तेजी से वो बढ़ रहा है उसको थोड़ा सा हमें काबू में लाना चाहिए, उसको थोड़ा धीमे कर देना चाहिए। तब मेरे ख्याल से अगर पश्चिमी देश जितने हैं वो और चीन वो जोर लगाएं इसके पीछे तो अभी भी काबू में लाया जा सकता है, बशर्ते ये जल्दी से हो और जितनी मात्रा में उत्सर्जन को कम लाने की जरूरत है वो उस मात्रा को ये देश जो है उस पे कायम रहे।
आपने सुना कि क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन इस भयंकर गर्मी या अन्य भयंकर मौसमों की वजह है। क्लाइमेट चेंज के लिए हमारी सरकारें या विकसित देशों की सरकारों ने कदम तो उठाए हैं, मगर वो पर्याप्त बिल्कुल भी नहीं हैं। बता दें कि भारत में काम करने वाले लगभग 75% कर्मचारी ऐसे हैं जो गर्मी से जुड़ी परेशानियों को अपने रोजमर्रा के काम में झेलते हैं। आने वाले कुछ दिनों में ये हीट वेव और ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। दिल्ली की बात करें तो एक्सपर्ट्स के मुताबिक मई के अंत या जून की शुरुआत तक ये हीट वेव लोगों को परेशान करेगी। ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए newsclick.in को। अपना ख्याल रखिए और पानी पीते रहिए। बेहद शुक्रिया।